Hello friends, welcome to SEEKHSHA। तो computer applications का थर्ड लेक्चर है, ऑलराइट, एंड दस क्वेश्चंस देखेंगे इसमें जो आपको EPFO में काम आएंगे। कंप्यूटर के टेन टेन क्वेश्चंस करेंगे क्योंकि कंप्यूटर में पांच क्वेश्चंस में बात बन नहीं रही है बहुत, क्योंकि ज़्यादा डिटेल में हम नहीं जाते हैं कंप्यूटर के क्वेश्चंस में, बस स्पेसिफिक रखते हैं जो अपने को पेपर में काम आ जाए। ठीक है, चलिए तो शुरू करेंगे। पहला question, a network dash is the central structure that connects other portions of the network. A network's dash जो सेंट्रल स्ट्रक्चर है और जो बाकी के नेटवर्क के पोर्शंस को कनेक्ट करता है उसको क्या कहते हैं? ट्रंक, बैकबोन, प्रोटोकॉल या फिर सर्वर। क्या बोला जाता है जो सेंट्रल स्ट्रक्चर कनेक्ट करता है बाकी के पोर्शंस ऑफ द नेटवर्क को, उसको कहा जाता है बैकबोन। क्या कहा जाता है? बैकबोन कहा जाता है। Alright, so a backbone is the part of the computer network infrastructure that interconnects different networks and provides a path for exchange of data. तो डाटा एक्सचेंज का एक पाथ प्रोवाइड करता है among the different networks. Alright, and basically it helps in interconnection between different local area networks in offices or campuses or the office buildings. Okay, alright. Now the next question, the blank white area near the edges of every page in a Word document is known as a. ये चीज़ हम सब लोग M S Word use करते हैं, तो M S Word अगर इस तरह से डॉक्यूमेंट है तो आप देखते हो कि यहाँ पर जैसे आपका टेक्स्ट जो है वो एक मार्जिन छोड़ करके लिखता है, राइट साइड पे मार्जिन होता है, लेफ्ट साइड पे मार्जिन होता है, ऊपर मार्जिन होता है, नीचे बॉटम के ऊपर मार्जिन होता है। ठीक है, तो जो ये ब्लैंक वाइट एरिया होता है, जो मार्जिन वाला एरिया रहता है, इसको क्या बोला जाता है? ठीक है, मैंने वैसे तो इसका आंसर ही आपको दे दिया है, तो इसको मार्जिन ही बोला जाता है। ठीक है, कई बार इस तरह के बिल्कुल बेसिक से सवाल पूछ लिए जाते हैं कंप्यूटर्स में। बेसिक ज़्यादा को ज़्यादा जो चांसेस होते हैं क्वेश्चन में आने के वो बेसिक सवालों के होते हैं। जैसे एक दो बच्चे कह रहे थे सर मुश्किल सवाल भी आते हैं, मुश्किल सवाल भी आते हैं, वो भी हम करेंगे बीच बीच में। जैसे बैकबोन वाला था वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स था, मुश्किल था, लेकिन अगर पांच क्वेश्चन आने हैं तो उसमें से तीन क्वेश्चन ईजी वाले आएंगे और मेनली हमने उन तीन क्वेश्चंस को टारगेट करना है। बाकी दो क्वेश्चंस तो फंस गए तो ठीक, नहीं फंसे तो उनको छोड़ के आ जाएंगे। मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, अगर कंप्यूटर्स में आपके पाँच में से तीन या चार का भी हिट रेट आ गया ना, वो बहुत अच्छा है। पाँच के पाँच करने की टारगेट लेके जाने की हमें ज़रूरत ही नहीं है कंप्यूटर के क्वेश्चंस को। ऑलराइट, एक आधा क्वेश्चन ऐसा होएगा जो आईटी एक्सपर्ट भी नहीं आंसर कर पाएगा, बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं ऐसे। ठीक है, तो उससे दिल नहीं लगाना, उसके चक्कर में भागेंगे तो नंबर अपने को पॉइंट एट एट कुछ ऐसे कुछ आता है ना, आपका पॉइंट एट सेवन कुछ ऐसे आता है, तो नंबर इतने नंबर पॉइंट एट सेवन के चक्कर में आप आईटी की पूरी किताबें चबाने बैठ जाओ उसका कोई फायदा नहीं है, ठीक है ना। चलो, तो मार्जिन तो आप सब समझ ही गए हो, टॉप में होता है, बॉटम में होता है, राइट एरिया में होता है। इसको आप स्क्रीनशॉट लेकर के रीड भी कर सकते हो। Third question, which of the following software posts unwanted advertisement on client's computer. आप देखते होंगे जब आप, अ, ब्राउजर चलाते हैं कई बार अनवांटेड सी एडवर्टाइजमेंट्स जो हैं आपके, अ, कंप्यूटर के ऊपर आने लगती हैं। कई बार क्या होता है नया टैब खुल जाता है, उस पर कोई एडवर्टाइजमेंट पेज खुल जाता है। तो वो जो इस तरह की जो पोस्ट्स होती हैं, जो एडवर्टाइजमेंट पोस्ट्स होती हैं, जो एज अ स्पैम आपके कंप्यूटर पे आती रहती हैं, it is because of what, क्या सॉफ्टवेयर यूज किया जाता है? वायरस, मैलवेयर, वॉर्म या फिर एडवेयर, क्या कहते हैं उसको हम? अनवांटेड एड्स कभी ना कभी आपने भी प्रैक्टिस किया होगा, देखा होगा कि अनवांटेड सी एड्स आपके, अ, कंप्यूटर के ऊपर अपने आप आती रहती हैं, नए टैब्स अपने आप खुलते रहते हैं। तो आसान सा सवाल है ये भी, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी एडवेयर, ठीक है, एडवेयर। तो बस ज-, देख रहे हो क्वेश्चंस बिल्कुल जनरल से आएंगे, बीच में दो चार, दो चार मुश्किल क्वेश्चन करते रहेंगे, लेकिन आसान क्वेश्चंस अच्छे से करने हैं ताकि वो गलत ना हो। In which group can you find or replace text and select text or objects in a document? ठीक है, डॉक्यूमेंट जो एम एस वर्ड का जो डॉक्यूमेंट है, देखो एम एस ऑफिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एम एस ऑफिस में से आप क्वेश्चंस एक्सपेक्ट कर सकते हो क्योंकि ये बेसिक एप्लीकेशन है। आप किसी भी सरकारी विभाग में जब अफसर बन करके जाओगे, एम एस ऑफिस का इस्तेमाल होना ही होना है, समझ रहे हो। तो इसमें से क्वेश्चंस काफी ज्यादा एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं, इसलिए मैं एम एस ऑफिस के आपको काफी सारे क्वेश्चंस कराऊंगा। तो in which group can you find or replace text, select text or object in a document. अलग अलग ग्रुप्स होते हैं एम एस वर्ड के अंदर, ठीक है, तो उसका आपको इस्तेमाल करना होता है। यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एडिटिंग। अगर आपको टेक्स्ट रिप्लेस करना है, टेक्स्ट सेलेक्ट करना है या ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है तो एडिट करोगे ना डॉक्यूमेंट को, जनरल सी चीज है। लेकिन जब प-, पेपर में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार क्या होगा आंसर, क्योंकि पढ़ा नहीं होता इन चीजों को। इसीलिए ये सिंपल वाली चीजें, जो सिंपल सी चीजें होती है ना, ये हमें पेपर में बड़ी मुश्किल लग रही होती है, डिफिकल्ट लग रही होती है, क्योंकि हमने जनरली पढ़ा नहीं होता। नहीं तो एडिटिंग हमें सब पता है कि एडिटिंग का क्या मतलब हो रहा है कि हम कुछ रिप्लेस कर रहे हैं, कुछ चेंज कर रहे हैं। ऑलराइट, चलो ओके। अब प्रूफिंग ग्रुप क्या होता है? जो प्रूफिंग ग्रुप होता है वो क्या कंटेन करता है? ये कंटेन करता है बेसिकली वो कमांड्स जो स्पेलिंग चेक करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, या वो डॉक्यूमेंट में कितने वर्ड्स जो हैं वो लिख लिए गए हैं वो काउंट करने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है प्रूफिंग को। Paragraph group allows to modify the layout of a paragraph, ठीक है, अगर आपको पैराग्राफ का लेआउट चेंज करना है, उसकी अलाइनमेंट चेंज करनी है, मार्जिन चेंज करना है, ओके, एंड अल्टीमेटली जो एडिटिंग ग्रुप होता है वो आपको रिप्लेस करने में हेल्प करता है, सिलेक्ट करने में हेल्प करता है टेक्स्ट को। तो ये आपको पता होना चाहिए। प्रूफिंग ग्रुप से भी सवाल पूछा जा सकता है कि क्या होता है, और पैराग्राफ ग्रुप में भी पूछा जा सकता है कि क्या होता है, ठीक है।
Fifth, general example, general question, very general question, walkie talkie is an example of which of the following. लेकिन ये मुश्किल है क्योंकि पता ही नहीं होता हमें। हम वॉकी टॉकी अपनी रेगुलर लाइफ में, हम मॉल में जाते हैं तो मॉल में भी हम देखते हैं मैनेजर्स जो है वॉकी टॉकीज पे बात कर रहे हैं। हम शादियों में जाते हैं वहाँ पर भी जो मैनेजर्स होते हैं वो वॉकी टॉकी यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है। लेकिन walkie talkie is an example of which of the following, कौन से टाइप का कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल है आपका वॉकी टॉकी, ठीक है। ये हमने कभी नहीं सोचा, ऑलराइट। और ऐसे ही जनरल क्वेश्चंस पेपर में पूछे जाते हैं, लेकिन ये मुश्किल होते हैं क्योंकि पढ़े नहीं होते ये। तो ये सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन है walkie talkie, half duplex communication है, फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन है, या फिर नन ऑफ दीज है। इनमें से किस टाइप का कम्युनिकेशन जो है वो वॉकी टॉकी होता है? तो आंसर यहाँ पर होगा आपका option B, half duplex communication. क्या होगा आंसर? Half duplex communication. तो हाफ डुप्लेक्स कम्युनिकेशन बेसिकली होता क्या है, अगर आपने कभी वॉकी टॉकी पर दो लोगों को मूवीज में या मॉल पे भी बात करते हुए देखा हो, जैसे अगर ये दो लोग हैं ए और बी, अब इन दोनों के हाथ में वॉकी टॉकी है, तो पहले ए अपना मैसेज डिलीवर करेगा और फिर बोलेगा ओवर, उसके बाद बी बोलना शुरू करेगा। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि अगर ए और बी दोनों एक साथ बोलेंगे तो बात बनेगी ही नहीं, ठीक है। दोनों साइमल्टेनियसली कम्युनिकेट नहीं कर सकते। जैसे आप मोबाइल फ़ोन पर साइमल्टेनियसली कम्युनिकेट कर सकते हो, अगर सामने वाला बंदा बोल रहा है तो आप भी बीच में बोलोगे तो दोनों को एक दूसरे की आवाज़ सुनेगी। पर वॉकी टॉकी पे ऐसा नहीं होगा, अगर एक बंदा बोल रहा है तो दूसरा बंदा अगर कुछ बोलेगा भी तब भी उसकी आवाज़ नहीं जाएगी। इसीलिए ये ओवर बोलते हैं वॉकी टॉकी पर कि भाई वन ने बोला कि अब मेरी बात खत्म हो गई है, ओवर, अब तू बोलना शुरू कर, ठीक है, ताकि एक एक बंदे को एक एक बंदे की बात सुनती रहे, नहीं तो सुनेगी ही नहीं। और इसको हम बोलते हैं half duplex communication. Full duplex communication में आप दोनों साइमल्टेनियसली कम्युनिकेट कर सकते हो, दोनों एक साथ बोल सकते हो, तो ये चीज ध्यान में रखनी है। सिक्स्थ क्वेश्चन, इनमें से कौन सा कंप्यूटर लैंग्वेज नहीं है? High level language, machine language, low level language या medium level language. High level language क्या होती है तो हमने पिछली क्लास में किया भी था, ठीक है। तो इसमें से कौन सी एक कंप्यूटर लैंग्वेज नहीं है? आंसर है डी, मीडियम लेवल लैंग्वेज नाम की कोई कंप्यूटर लैंग्वेज नहीं होती। हाई लेवल होती है, मशीन होती है, लो लेवल होती है, पर मीडियम लेवल लैंग्वेज नाम की कोई कंप्यूटर की लैंग्वेज नहीं होती, ध्यान में रखना है। The dash folder retains copies of message that you have started but are not yet ready to send. Very basic question, मतलब जिसने अगर कंप्यूटर कभी चलाया है, कभी यूज किया है तो वो भी इसका आंसर दे देगा। मोबाइल फोन्स में भी ऐसा ही होता है, ठीक है। जब आप मेल टाइप कर रहे हो, अगर आपने मेल टाइप कर लिया, आपने अभी सेंड नहीं की, या आपने अपना मोबाइल फ़ोन में अपना टेक्स्ट मैसेज टाइप कर लिया लेकिन सेंड नहीं किया, तो वो क्या लिखा आता है वहाँ पर? क्या लिखा आता है? ड्राफ्ट। वो ड्राफ्ट में ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है। अगर आप अभी सेंड नहीं करना चाहते लेकिन वो बाद में सेंड करना चाहते हैं तो वो ड्राफ्ट में सेव्ड रहेगा, बाद में बस आपको सेंड का बटन दबाना है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। बहुत जनरल और बहुत बेसिक क्वेश्चन है।
Next, which of the following is used to close a tab on a browser. Browser में अगर ब्राउजर में मल्टीपल टैब्स चलते हैं ना, जैसे ये एक ब्राउजर है, एक टैब, दो टैब, तीन टैब, आप मल्टीपल टैब्स, अ, कर सकते हो। शॉर्टकट कीज भी मैं बीच-बीच में डालता रहूंगा, एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन हर वीडियो में शॉर्टकट की का डालने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो which of the following is use to close a tab on a browser. Browser पे टैब क्लोज करने के लिए कौन सा जो है यूज किया जाता है, आप ट्राई भी कर सकते हो। आप, अ, कोई भी ब्राउजर खोलो, गूगल क्रोम, मोजिला, जो भी आप यूज़ करते हो, और उस पर मल्टीपल टैब्स खोलो और जिस टैब को आपने, अ, क्लोज करना है उस टैब के ऊपर आप जाओ और वहां जाकर के आप प्रेस करो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, तो वो वाला जो टैब है वो स्पेसिफिक टैब है जो वो बंद हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखना है कंट्रोल प्लस डब्ल्यू से आप ब्राउजर के अंदर कोई भी अगर टैब क्लोज करना चाहते हो तो वो ईजिली कर सकते हो। Question number 9, which of the following technique is used to send more than one calls over a single line. अगर आप सिंगल लाइन पर मल्टीपल कॉल्स को सेंड करना चाहते हो तो इनमें से कौन सी टेक्नोलॉजी यूज की जाएगी? Digital transmission, infrared transmission, digitising या फिर मल्टीप्लेक्सिंग, क्या इस्तेमाल होता है? तो आंसर यहाँ पर होगा आपका ऑप्शन डी, मल्टीप्लेक्सिंग। ऑप्शन क्या होगा? मल्टीप्लेक्सिंग आंसर यहाँ पर आपका रहेगा, ऑप्शन डी मल्टीप्लेक्सिंग, ठीक है जी। तो मल्टीप्लेक्सिंग जिसको मक्सिंग भी कहा जाता है, is a way of sending multiple signals और streams of information over a communication link at the same time in a in the form of a single complex signal. The receiver recovers a separate signal, a process called demultiplexing. तो एक जगह से सेंड होगा और दूसरी जगह पर जाकर फिर इंडिविजुअल रिसीवर्स जो है उनको सेपरेटली सिग्नल्स को रिसीव करेंगे, उसको क्या बोल देंगे? डीमल्टीप्लेक्सिंग बोल देंगे या डीमक्सिंग बोल देंगे, ठीक है जी। Last question, the process of checking all the peripheral units by the OS during the time of booting is known as. ठीक है, जब आप, अ, कंप्यूटर, जब आपका बूट होता है, पीसी आपका बूट होता है, तो जो आपका ऑपरेशनल सिस्टम होता है, जो ओएस होता है, वो सारी की सारी पेरिफेरल यूनिट्स को चेक करता है कि क्या सारी जो चीज़ें हैं वो ऑपरेशनल हैं, वो ठीक से चल रही हैं। तो इस प्रोसेस को, जो ये चेकिंग का जो प्रोसेस होता है, इसको क्या कहा जाता है? Okay, so this process is generally known as post. Answer क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन बी, पोस्ट। ठीक है, पोस्ट क्या होता है? Power on self test is a test the computer must complete to verify all hardware is working properly before starting the remainder of the boot process. तो basically post, power on self test, boot process complete होने से पहले ये चीज जो है आपको देखने को मिलती है। ऑलराइट, चलिए तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारे ये कंप्यूटर के 10 क्वेश्चंस जो हैं कंप्लीट हो गए। ये मत सोचना, मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि बहुत इजी क्वेश्चंस हैं, बहुत इजी क्वेश्चंस हैं, हमने आईटी एक्सपर्ट बनना ही नहीं है। 2017 के क्वेश्चंस जो हैं, अगली वीडियो में मैं वो भी दिखाऊंगा आपको 2017 के क्वेश्चंस। बहुत जनरल और बहुत बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बीच-बीच में मुश्किल क्वेश्चंस होते हैं, वो भी हम करते रहेंगे साथ-साथ, ठीक है। ज्यादा फोकस हमने इजी क्वेश्चंस के ऊपर ही रखना है ताकि वहां पर हमारी क्लैरिटी बन जाए। हिट रेशियो हमने अगर 5 क्वेश्चन आते हैं तो 3 का लेकर के आना है, ये हमारा अल्टीमेट टारगेट है। ऑलराइट, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा, और बाकी की प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन पर हैं, वो भी आप देख सकते हैं। सो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.